स्टार्ट करते हैं फिर और आज वह एक्शली हम लोगों ने एक निया टॉपिक जो है वह स्टार्ट करेंगे हम और वह टॉपिक जो है वह अच्छली है कि आप एक सिंगल पार्टिकल को लेकर और उसी क्वांटम मेकैनिकल क्रीटमेंट करेंगे और यह जो पार्टिकल है इसको भी फिलर हम one dimension में ले रहे हैं कुछ जो basic physics है वो तो आप लोगों को पता है कि जैसे particle in a box का concept आप लोगों ने पड़ा हुआ था यह वैसे ही है जैसे electron अपने nucleus के गिर्द रिवाल्व करता है और उसकी जो energies है वो bound energy levels होंगे और उनके ओपर वो partial square by partial x square of psi of x plus v of x psi of x is equals to e psi of x आप लोगों को यह बात तो पता है कि जब हमारे पास दो तरह के basically particle quantum mechanics में हम यूज करते हैं एक हमारे पास free particle होता है और एक हमारे पास bound particle होता है यानि particle in a box का concept होता है इन दोनों में difference यह होता है कि जो free particle है इसके पास सिर्फ kinetic energy के तोर पर होगी सी total energy लेकिन जो bound particle है इसके पास potential भी होता है ठीक है जी यानि इसके पास potential की value होती है और free particle के पास potential नहीं होता है इसलिए इसको free कहा जाता है कि वो किसी potential के ओपर act नहीं कर रहा होता अब क्यूंक हम यहां पर इसको bound particle की तोर पर ले रहे हैं तो हम इसका जो potential है ना उसको हम define करेंगे कि इसका जो potential है वो at x is equals to zero or x is equals to let's say L यानि अगर आप इसको bound particle के point of view से बनाए ना तो आप यह करके एक well सा बनाएं आप for example यह x is equals to zero position है तो यह x is equals to L position है तो इसके दरम्यान इसके उपर potential जो है वो exist कर रहा है लेकिन इससे बाहर और इन values के उपर इसकी value जो है यहां पर infinity की तरफ जा रही है तो यह concept हमने अपने जहन में लेकर इसको चलना अच्छा अब अगर आप इसी इस equation का श्रोडिंगर इस equation का आप solution लिखे श्रोडिंगर इक्वेजन का तो जो इसका solution है वो कुछ इस तरह से बनेगा कि si of n of x is equals to a sin of n by x by l ठीक है जी अब यह जो x by l इसकी value जो आप पर पास आगी है इस की वज़ा से अब आपको ना इसमें इस a की value को find out करना है तो क्योंकि यह constant है तो इसमें जाद बात जहें में रखनी है कि यहां पर जो आप लगोंने quantum mechanics पढ़ी है मैं सिर्फ इसको points में आपको discuss कर रहा हूं आपके साथ तो आपने इजाद रखना है कि जो first boundary condition है ना आप इसको अपनी quantum mechanics बुक में देख सकते हैं वो तो first boundary condition जो है ना वो कब यह satisfy करेगी जब आपके पास N जो है N कौन से वाला यह जो आपने यहां देखा है यह जो N है यह एक तो positive integer हो और दूसरा non zero हो ठीक है यह दो शरायत अगर यह पूरी करेगा तो उस वक्त फिर आप इसको कहेंगे कि हाँ यह second condition भी इसकी fulfill करती है अब इसमें एक बात यह होती है कि अगर आप से को बंदर यह कहें कि जी second condition क्यों नहीं फर्स कंडिशन की तरह हर बगार किसी कंडिशन के बगार कर सकती तो यह जाद रखेगा कि अगर आपके पास N negative हो जाए यह quantum mechanics में आप लोगों ने इसको पड़ा हुआ होगा अगर N negative integer हो जाए तो उस सुरते हाल के अंदर आप फिर यूं करके लिखेंगे ना कि माइनस एक्स को आप यानि आप माइनस साइन जो है वो फंक्शन की साथ आजाएगा अगर वो N की माइनस वैलियू के लिए होगा सो इस तरीका कार को इस तरीका कार को आवाइड करने के लिए एवन और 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 फंक्शन का चक्र बनता है तो आप इसको उस मद में फिर इस तरह कार से लिखते हो कि सेकंड जो कंडिशन है वो सैटिसफाई करेगी अगर N आपके पास एक positive integer के तोर पर पाया जाएगा अच् आप यह देखते हो कि अगर इसकी solution के बाद इसकी energy आइगन वैल्यूज आप लिखो तो आपको याद होगा कि इसकी आइगन वैल्यूज एच कट स्क्वेर पाई स्क्वेर एंड स्क्वेर अवर तू एम एल स्क्वेर ठीक है इसको वह हम अपने अलफाज में अलफा एंड स्क्वेर भी कह देते हैं विर एल्फा इस एच कट स्क्वेर पाई स्क्वेर बाई स्क्वेर टू एम एल स्क्वेर एंड जो है ना क्योंकि वोड़ चेंजिंग है एंटेजर है positive और non zero तो इसको हमने अब इस एल्फा को बाकी वैल्यूस को मैं इन एम एल और पाई वगरा की वैल्यूस को पुट करूंगा तो जो मेरे पास एल्फा की वैल्यू बनती है उसको मैं अगर अपने असानी के लिए लेख लो six point zero let's say ten to power minus 34 जूल और इसके लिए मैंने क्या किया है कि इस equation को मैं कैसे के लिए मैंने एल को one centimeter suppose कि है dependent value के लिए तो उसके हिसाफ से जब मैंने बाकी वैल्यूस को पुट किया है तो हमारे पास यह six ten to power minus 34 आपके पास answer आ गया अच्छा इसको further मैं अगर एक और aspect में यह मैं additional में काम कर रहा हूं कि यह मुझे आगे जरुवत पड़ेगा alpha by kb को मैं अगर divide करूं तो इसकी वैल्यू जो है four point four ten to the power minus 11 के की वैल्यू में आ जाएगी और अगर at 300 Kelvin तो इसका मतलब है कि alpha by abt तो इसको अगर मैं इस form में पुट करूं तो इसका जो result आएगा वो approximately one point five ten to the power minus 13 आएगा लेकिन इसके लिए आपको याद रखना है कि अगर आप यह answer लेना चाहते हो तो इसके लिए आपको L को माइक्रों में यानि ten to power minus six में पुट करना पड़ेगा तब आप इसको लेके आ सकते हो otherwise इसकी वैल्यू जो है वो बहुत small आती है अच्छा अब इसका मतलब यह हुगा कि हमें L की वैल्यू को यानि वो जो जिस region के अंदर electron ने confined होना है उसको माइक्रों में रखना पड करेगा तब हम इस वैल्यू को एक्जिस्ट करवा सकते हैं अब हम अपने काम की तरफ आते हैं जो हम पिछले प्रीवेस लेक्टर में भी करते रहे हैं वह था हमारे पास partition function के अगर हमने partition function को लिखना है तो लेट से हम यह कहते हैं कि n starts from one and goes towards infinity and e to the power minus epsilon e by kbt यहनी energy by kbt इसको यह जो distance है इसकी value from one to n आगी from infinity और यह आजाएगा minus r n square अब आपको समझा आगी होगी कि मैं यहां पे alpha by kbt q मैंने किया था और e n को मैंने alpha n square मैंने क्यों लिखा था यहां पे मैंने एक लवज आपके लिए गामा यूज कर दिया गामा stands for alpha by kbt यह जो था इसको हम kbt से मैं गामा कह सकता हूं ठीक है जी तो अब यह आपको समझा आगा कि यह e by kbt लिखा हुआ है into n square यह जो चीज़ थी ठीक है अच्छा अब इसी को अगर मैं लिखूं कि जो atoms हैं वो सिर्फ translational motion कर रहे हैं क्योंकि आपको मैंने भी समझाया था प्छले lecture में कि translational vibrational rotational modes भी होते degree of freedoms के point of view से तो अगर मैं इसको translational mode के अंदर लिखूं और मैं इसको यूं करूं कि from n1 from 1 to infinity तो e to the power minus r n square और इसको मैं अगर क्योंकि यह continuous form में almost आ चुका है तो इसको मैं from 0 to infinity कर दों लेट से e to the power minus r n square into dn तो इस integral को जब मैं solve करूंगा तो मेरा इस यह कुए special integral बनता है और यह special integral कुछ इस तरह से होता है कि x square sorry e power minus x square dx अगर आपके पास आ जाए so तो इसका answer जो होता है वो पाई बाई 2 रह जाता है अच्छा जी और इसको अगर मैं इसमें आपने याद रखना है कि alpha यहां पर हम x किसको ले रहे हैं x को हम लेंगे under root r n ठीक है जी या तो यह n square होगा तो यह n फिर under root से बाएर आ जागा या पसको un square भी कह सकते हो ताके वो आपको समझा जाए कि यह क्या करने तो जब हम इसकी जगा इसकी value को put करेंगे तो यह जड़ ट्रांसलेशनल हमारे पास आया उसकी value है ना वो actually आपके पास आ जाएगी पाई बाई 4 गामा और इनकी पावर वन बाई 2 अच्छा अब इसमें आप जड़ा इस गामा की value को put करेंगे जब इसकी value को put करेंगे वह आपको मैंने बताया था यह alpha बाई kb t और alpha जो है वह basically h cut square by 2 ml square है जब इसकी value को आप put करोगे तो यह क्योंके denominator में है तो यह कुछ इस तरह की value आप पास आ जाएगी कि L square m kbt our 2 pi h cut square और whole power इसकी 1 by 2 तो यह आपके पास let's say एक z translational की value आई है इसको आपने note down करना है अब हम इसी के उपर एक और approach भी लगाते हैं यानि हमने यहां पर translational mode के लिए जो partition function है एक atom का in up जो के एक box के अंदर यानि bound particle के तोर पर हमने treat किया तो उसका partition function हमारे पास कुछ इस तरह का आया है उसमें L square m kbt और pi 2 pi और h cut square is में आप यह देखे हैं कि यह temperature based है length based है other approach से हम इसको चेक करते हैं कि यह हम किस तरीका कार से इसको देख सकते हैं तो इसको देखने के लिए मैं क्यूं करता हूं कि let's say आप लोगों ने पड़ा हुआ था हाइजन्सबर्ग uncertainty principle के जो कोई भी material particle होता है ना उसके साथ एक wave associated होती है तो उसकी wave की एक wavelength होगी इसको हम इस तरीका कार से लिखते रहें और अगर वो material particle है तो वो M और into V के form में हम convert करते हैं और यह हाइजन्सबर्ग principle मैं यहां लिख देता हूं कि एक जो आपके पास position और momentum है उन दोनों का जो product है वो H-Cut के बराबर आएगा दूसे words में वो यह आपको समझाने की कोशि करते हैं कि अगर आप position को मालूम कर लें तो momentum uncertain हो जाएगा अगर आप micro level या nano level की ओपर चीजों को discuss कर रहे हैं तो इन मेंसे किसी एक चीज़ के बारे में आप sure होंगे दूसे चीज़ uncertain हो जाएगी सो इसी concept को अगर मैं लेके चलूँ तो यहाँ पर आप को याद होगा कि अगर मैं इस lambda के लिए value पुट करूं तो यहाँ पर आपने 3 kbt लिखा था यह जो आपने वेवलेंस की form में convert किया जाब इसको thermal energy के equal करेंगे ना यानि अगर आप इसको याद रखें कि यह mv है और यह lambda है तो इसको अगर आप momentum बनाएं और फिर उसके बाद आप इसको energy के साथ convert करें यानि 1 by 2 या और वी की value calculate करें तो इस तरह से आपके पास lambda की value बनेगी तो इसमें अगर आप देखें तो 3D के लिए ना हम इस lambda को जब हम put करते हैं तो यह lambda d एक हम डिबाए wavelength के point of view से इसको देख लेते हैं तो यह इस तरीका का concept आप लोग ने कहीं इसको solid state physics में देखा होगा कि वह इस इस तरीकार का आप पास एक चीज़ पूफ हो जाती है और इसमें अगर हम h को approach करवाएं 0 को तो आप देखेंगे कि आप पास यह जो lambda d है यह भी 0 की तरफ अप्रोच करेगा यानि कि आपके पास जो z है यानि partition function है वह infinite हो जाएगा जिसकी कोई sense नहीं बनती है actually तो इसमें हम जो है ना different parameters को मालूम कर सकते हैं तो यह यहां पर आकर हमारे पास यह चीज़ जो है वो एक किसी मानने की तरफ हमें लेके जाती है कि इन wavelength के साथ यह temperature किस तरीके से associated है और इनके कम यह जादा होने से हमें क्या फर्क पता चलेगा यह हम किस को किस तरीकार से मालूम कर सके अच्छा इसमें एक और भी है कि अगर आप हमने फर्दर किसी और इससे आगे जाना है और फ्री इनर्जी को फांड आउट करना है तो वो के बीटी और नैच्रल लॉग आफ दिस फंक्शन वो क्या था एल स्क्वेर एम के बीटी बाए टू पाई एच कट स्क्वेर और होल पाउर वन बाई टू और एंट्रॉपी एंट्रॉपी का आपको बता है कि वो फार्मूला पार्शल एफ बाई पार्शल टी होता है एट कॉंस्टंट वी और साथ एक नेगेटिव साइन इससे तरीके से अगर आप इसमें यहां पे फार्मूला यह वाला पुट करके आप इसको मालूम कर सकते हो और सिमिलरली जब हम आगे बढ़ेंगे तो फाइनली हम स्पैसिफिक हीट ओफ सिस्टम की तरफ जाते हैं जो कि हमारे पास होता है पार्शल एस बाई पार्शल टी मल्टिप्लाइट बाई टी एट कॉंस्टंट वी जब आप इस तक पहुंचेंगे जो कि मालूम करेंगे यहां इस्टम करेंगे पत जब आप यहां दो यहां तो वो जो आपके पास value आएगी वो constant आजाएगी और उसकी value होगी kb by 2 तो यहां से आपको यह पता चलता है कि जो specific heat होती है for one dimensional atom जो कि bound particle है या जो एक inner box में है वो किसके equal आती है वो specific heat kb by 2 के equal आती है जो कि आपको एक constant value दे रहा है यानि specific heat एक single one dimensional atom के लिए constant quantity के तोर पे आ रही है यहां से आपको एक question जहन में उठता है कि specific heat तो constant हो नहीं जगती वो तो change होगी तो इसका मतलब है कि हमने जो पीछे से इस question को attempt करते हुए अपने जहन में जो चीज़ें बिठाई थी या जो चीज़ें जिनको हमने conditions लगाए थी उनमें कोई condition ऐसी है जो कि हम miss कर रहे हैं तो अगर आप review करके देखें तो हमने एक तो one d ली है actually atom one d में तो होता नहीं है वो तो three dimensional में होगा minimum तो यह condition आप अगली तफ़ा चेंज करेंगे फिर हमने ट्रांसलेशनल मोड में जी ट्रांसलेशनल लिखा है ठीक है ट्रांसलेशनल तो नहीं होगा क्योंके atom की हमने बाकी motions को restrict कर दिया था अब हम उसे restrict नहीं करेंगे बलके आप यह करेंगे कि translation के साथ rotation और vibration को भी add करेंगे तो फिर देखेंगे कि क्य अगर आप सिंगल पार्टिकल को राके treat करेंगे तो फिर उसके उपर आपको क्या effect मिलेगा और फिर उसी के बाद हम देखेंगे कि इस three dimensional box के अंदर अगर हम further अपनी को इसी और चीज को add करें और हम यह कहें कि हमारे पास rotation और vibration को भी add किया जाए तो फिर specific heat में क्या change आ सकत है तो यह फिर आप उसके बाद इस जो है ना आप यह कह सकते हैं कि हम इसको इस तरीका कार को देखते हुए complete conditions इसके उपर लगेंगी तो फिर हमें यह पता चलेगा कि हाँ जी अब हम ठीक है रहे हैं और हमारी specific heat constant नहीं आएगी बलके वह कुई huge parameters के उपर depend करती हो नजर आ